दोस्तों, Credit Card से यूपीआई पेमेंट्स कंप्लीटली इनेबल्ड होने के बाद लोगों को बहुत सारे बेनिफिट्स होने वाले हैं और इन सारे बेनिफिट्स के बारे में ही आज हम इस वीडियो में डिटेल में बात करेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं। तो आगे बढ़ने से पहले मैं आपको बताता चलूं कि आरबीआई ने Credit Card से यूपीआई पेमेंट करने का ऑप्शन को परमिशन दे दिया है, यानी कि अब जल्द ही Credit Card से यूपीआई पेमेंट का ऑप्शन लोगों को मिल जाएगा। और इसकी शुरुआत जो होगी वो सबसे पहले रुपे Credit Card से होगी, इसके बाद ही अन्य Credit Card को ऐड करने की फैसिलिटी दी जाएगी। अब चलिए देखते हैं कि Credit Card से यूपीआई पेमेंट करने पर क्या-क्या बेनिफिट्स हो सकते हैं। तो benefit number one, multi payment options. अब देखिए, मल्टी पेमेंट ऑप्शन का जो बेनिफिट मिलने वाला है, इसको आप ऐसे समझिए कि अब इससे पहले हम और आप Credit Card को वही यूज कर पा रहे थे जहां पे पीओएस मशीन होता था, कि हम अपना कार्ड देते, वो कार्ड को लगाते, फिर हम पिन इंटर करते, then हमारा पेमेंट होता, या फिर हम ऑनलाइन पोर्टल पर अपना कार्ड डिटेल इंटर करके हम पेमेंट कर पाते थे। लेकिन अब जो है मल्टी पेमेंट ऑप्शंस इनेबल्ड हो जाएगा, यानी कि आप क्यूआर कोड स्कैन करके भी पेमेंट कर पाएंगे। कहीं भी किसी भी मर्चेंट का क्यूआर कोड जो होता है ऑल इन वन, उसे स्कैन करेंगे और पेमेंट करेंगे। और ये सिर्फ और सिर्फ अवेलेबल होगा जब आप अपने Credit Card को UPI Se Link करके पेमेंट करेंगे। यानी कि जिस तरह से हम यूपीआई से बार कोड को स्कैन करके पेमेंट किया करते थे, सिमिलरली हम Credit Card को भी अपने यूपीआई Se Link करने के बाद बार कोड को स्कैन करके पेमेंट कर सकते हैं। यानी कि हमें मल्टी पेमेंट का ऑप्शन मिल जाएगा, पीओएस मशीन हो या ना हो कोई फर्क नहीं पड़ता। बेनिफिट नंबर टू ये है मर्चेंट के लिए कि जो अब से पहले Credit Card से पेमेंट एक्सेप्ट करने के लिए पीओएस मशीन रखा करते थे, अब उन्हें इसकी जरूरत नहीं पड़ेगी। वो इसलिए कि जैसे कि मैंने आपको पॉइंट नंबर वन में बताया कि जो है क्यूआर कोड को स्कैन करके भी पेमेंट रिसीव किया जा सकता है। तो जिस तरह से यूपीआई पेमेंट रिसीव करने के लिए क्यूआर कोड का एक स्टिकर लगा दिया जाता था, बस यही काफी होगा Credit Card से भी पेमेंट एक्सेप्ट करने के लिए। बेनिफिट नंबर थ्री, अब से पहले हम कहीं भी कभी भी पेमेंट करते थे या करने जाते थे तो हमें या तो Credit Card या फिर Credit Card का इंफॉर्मेशन रखना पड़ता था। लेकिन जैसे ही यूपीआई से Credit Card को लिंक करने का ऑप्शन कंप्लीटली इनेबल्ड हो जाएगा तो ना ही Credit Card कैरी करने की जरूरत पड़ेगी और ना ही Credit Card का इंफॉर्मेशन रखने की जरूरत पड़ेगी, क्योंकि जैसे ही आप अपने यूपीआई ऐप से अपने Credit Card को लिंक कर लेते हैं तो सारा कुछ आपका मोबाइल फोन ही हो जाता है। फिर ना आपको फिजिकली Credit Card कैरी करने की जरूरत पड़ती है और ना ही कार्ड का इंफॉर्मेशन, क्योंकि आप मोबाइल फोन से यूपीआई पेमेंट की तरह ही अपने Credit Card से भी पेमेंट आसानी से कर सकते हैं। यानी कि एक तरह से कहा जाए कि आप कंप्लीटली कार्डलेस पेमेंट कर पाएंगे। अब बढ़ते हैं अगले पॉइंट यानी पॉइंट नंबर फोर की तरफ। पॉइंट नंबर फोर है कि no extra charges on payment, यानी कि जब भी आप Credit Card को यूज करके यूपीआई से पेमेंट करते हैं तो आपको कोई एक्स्ट्रा चार्ज नहीं देना पड़ता है। अब तक एक्सपर्ट्स यही बता रहे हैं और मुझे भी ऐसा लगता है, क्योंकि अब से पहले आप जब भी कहीं भी Credit Card से पेमेंट कर रहे थे तो आपको कोई एक्स्ट्रा चार्ज नहीं देना पड़ रहा था। तो उसी तरह से आपको यूपीआई पेमेंट में भी ऑप्शन मिल सकता है कि कोई एक्स्ट्रा चार्जेस ना पे करना पड़े, यानी कि विदाउट पेइंग एक्स्ट्रा चार्जेस आप जो है Credit Card से पेमेंट अपने यूपीआई ऐप को यूज करके कर सकते हैं। अब बढ़ते हैं अगला और आखिरी पॉइंट यानी कि पॉइंट नंबर फाइव की तरफ, मोर रिवॉर्ड पॉइंट्स। अब देखिए आपको ज्यादा रिवॉर्ड पॉइंट्स कैसे मिलेंगे इसको समझिए। देखिए जब भी आप Credit Card को यूपीआई से लिंक करके पेमेंट करेंगे तो जाहिर सी बात है कि आप पहले के मुकाबले ज्यादा पेमेंट करेंगे, ज्यादा खर्च करेंगे और ज्यादा खर्च करेंगे तो आपको रिवॉर्ड पॉइंट की अर्निंग भी ज्यादा होगी। जाहिर सी बात है, बड़ा सिंपल है कि जितना ज्यादा आप खर्च करते हैं उतना ज्यादा रिवॉर्ड पॉइंट की अर्निंग आप करते हैं। तो अगर यूपीआई के थ्रू आप अपने Credit Card से पेमेंट करते हैं तो जाहिर सी बात है कि आप ज्यादा जगहों पर पेमेंट करेंगे, आप मल्टी पेमेंट ऑप्शंस को यूज करेंगे, आप स्टोर से लेकर के हर सारी चीजों में आप यूपीआई से पेमेंट करेंगे, यानी कि Credit Card के लिमिट को खर्च करेंगे तो आपको ज्यादा रिवॉर्ड पॉइंट की अर्निंग तो होगी ही होगी। तो दोस्तों ये सारे बेनिफिट्स हैं Credit Card को UPI Se Link करने के। अब देखिए कि कंप्लीटली कब सारे लोगों के लिए यह इनेबल्ड हो जाता है। वैसे google pay में अपने Credit Card को लिंक कैसे करें इस पर पहले ही मैंने एक वीडियो बनाया हुआ है, आप आई बटन में जाकर के वीडियो देख सकते हैं। तो चलिए आज तक के लिए इतना ही। इस वीडियो से रिलेटेड अगर कोई क्वेरी हो तो आप हमें कमेंट बॉक्स में लिख करके पूछ सकते हैं। वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक करें, ज्यादा से ज्यादा लोग साथ शेयर करें और इसी तरह के वीडियोज के लिए हमारे यूट्यूब चैनल को भी सब्सक्राइब करें।